नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है DP Pandey. दोस्तों, आपने ये देखा होगा कि सोशल मीडिया पे अनेक प्रकार से लोगों के साथ चीटिंग होती है, फ्रॉड होता है, उनको ब्लैकमेल किया जाता है। आपने तो ये सुना होगा कि सोशल मीडिया पे यानी व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल के ज़रिए पहले वीडियो कॉल की जाती है, उसके बाद उनसे पैसे लिए जाते हैं, उसमें गंदी तस्वीरें दिखाई जाती हैं। खासकर ऐसे लड़के शिकार होते हैं जो सामने से लड़की फ़ोन करती है और वो कभी नंगी होती है तो कभी अपना अपने अंग का प्रदर्शन करती है। उसके बाद उस लड़के का जब उसमें फ़ोटो आ जाता है तो वो उसे धमकी देती है कि इसको मैं सोशल मीडिया पे डाल दूंगी या क्राइम ब्रांच को रिपोर्ट कर दूंगी, पुलिस को बता दूंगी। तो वो डर जाता है लड़का, और डरने के बाद उनकी जो डिमांड होती है दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार से शुरू होती है और जैसे ही उसको पूरा करता है तो उनकी डिमांड और बढ़ती जाती है। इस तरह के फ्रॉड होते रहे हैं। लेकिन एक व्यूवर्स हैं, उन्होंने एक ऐसी बात बताई है जिसे आपको भी जानना चाहिए। मैं सोचा उसे आज शेयर कर दूं। उन्होंने फ़ोन किया और उन्होंने बताया कि उनको एक लड़की ने फेसबुक के ज़रिए उनका बातचीत शुरू हुआ और बातचीत के दौरान उसने बताया कि वो वीडो है और वो जो महाशय थे वो किसी बैंक में कर्मचारी थे। उन्होंने उनसे बातचीत करना शुरू किया और बातचीत करते करते उसने अपने घर बुलाया महाराष्ट्र में, और ये बैंक में नौकरी करते हैं नोएडा में। अब वो वहाँ जाते हैं, जाने के बाद मिलते हैं, तीन घंटा उसके साथ रहते हैं, उसके घर पे रहते हैं। और तीन घंटे में क्या हुआ इसको उन्होंने ना तो शेयर किया ना ही मैंने पूछा। लेकिन जब वो कहते हैं कि मैं जाऊंगा और वो रेलवे स्टेशन छोड़ने आती है, कहती है कि मैं आपको छोड़ देती हूँ, मुझे भी वहीं जाना है। एक गाड़ी बुलाती है, गाड़ी में दो लोग आते हैं, एक ड्राइवर होता है और एक आदमी होता है। और रास्ते में जाते समय पुलिस वाले कुछ दिखते हैं, थोड़ी दूर पे वो गाड़ी रोक देती है, कहती है मुझे कुछ काम है, अभी आ रही हूँ, और चली जाती है पुलिस वाले के पास। और पुलिस वाले के पास जाने के बाद कहती है कि वो गाड़ी में जो आदमी इशारा करती है कि उस गाड़ी में जो आदमी बैठा है वो मेरे साथ रिलेशन बनाया है, और रिलेशन बनाने के बाद, रिलेशन मतलब सेक्सुअल रिलेशन की बात मैं कर रहा हूँ, और उसके बाद शादी करने से इनकार कर रहा है। पुलिस आती है, उसको उठा के ले जाती है और कहती है कि सेटलमेंट कर लो नहीं तो जेल जाना पड़ेगा। वो कहता है कि मैंने तो कुछ किया ही नहीं, तो मैं किस बात का पैसा दूं। तीन लाख रुपए से उससे डिमांड की गई। पुलिस और वो महिला और वो दो पुरुष जो थे सब मिलके उसको पूरा दबाव बना रहे थे कि तीन लाख रुपया दे दो नहीं तो तुम्हें जेल जाना पड़ेगा। उसको थाने ले जाया जाता है और जब थाने पे जाता है और एस एच ओ आते हैं तो एस एच ओ जब पूरी बात को जानते हैं और वो जो बैंक का कर्मचारी जिसको पुलिस उठा के ले गई थी, एसएचओ से जब वो उनकी बात होती है, बातचीत के दौरान पुलिस को जब समझ में आता है कि नहीं मामला ये है, तो पुलिस उस महिला को और उस दो पुरुषों को जो उस महिला का साथ दे रहे थे उनको उठा के जेल भेज देती है। उसके बाद वह महिला जेल से जब छूट के आती है तो फिर कंप्लेंट फाइल करती है इस बैंक कर्मचारी के खिलाफ। उसके बाद वो कंप्लेंट हो जाती है। हो जाने के बाद वह पुरुष सेशन कोर्ट में जाता है और उसको आर्डर को चैलेंज करता है, जिसमें वो आर्डर रिजेक्ट हो जाता है। तो इस कहानी का बताने का पर्पज़ मेरा ये था कि पहली तो इन चीज़ों से बचें कि ऐसे लोग आपके साथ फ्रॉड कर रहे हैं, कर सकते हैं। इमोशनल होके कोई काम नहीं करना चाहिए। कोई महिला आपको कहीं बुलाए तो नहीं जाना चाहिए और इससे बचना चाहिए। पुरुष ने जो समझदारी का काम किया, वो जो बैंक कर्मचारी था उसने पैसा देने से इनकार किया। उसने कहा मैं पैसा नहीं दे सकता, मैंने कुछ किया ही नहीं है, और उसने पैसा नहीं दिया, यही उसने अच्छा किया। शायद 3 लाख रुपया देता, 2 लाख रुपया देता तो उनकी डिमांड और बढ़ती जाती। उसने पुलिस थाने जाना ज़्यादा ज़रूरी समझा और ऐसी घटना से बाल बाल बच गया। हालांकि वह महिला प्रयास कर रही है कि 376 यानी रेप के मुकदमे उस पर लगाए जाएं। उसने साथ शादी का झांसा देकर उसके साथ संबंध बनाया, ऐसा उस महिला का कहना है। तो दोस्तों, इस तरह का भी फ्रॉड सोशल मीडिया पे अब होने लगा है। इससे सावधान रहना चाहिए और अपने आसपास के लोग, यदि आपके आसपास लोग ऐसे शिकार हुए हैं तो उन्हें भी इस बात को बताना चाहिए और आंख मूंद के किसी बातों पे विश्वास नहीं करना चाहिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। यदि आपका कोई सवाल होगा तो कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट जरूर करिएगा। वीडियो अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।